नमस्कार, लीड इंडिया में आपका स्वागत है। इस वक्त चीन कोरोना वायरस की चपेट में है और इस बीमारी के दुनिया भर में फैलने का खतरा बना हुआ है। यह वायरस चमगादड़ों से फैलता है। आज हम आपको बताएँगे दुनिया के ऐसे 10 खतरनाक वायरस के बारे में जिन्होंने दुनिया को बीमार किया। फिलहाल शुरू करते हैं कोरोना से। सार्स को जन्म देने के बाद चीन एक नए वायरस कोरोना के साथ संघर्ष कर रहा है, जिसने 80 से ज्यादा लोगों की जान ले ली है। चीन के लिए ये एक गंभीर मुद्दा है। कोरोना की गंभीरता को देखते हुए विश्व स्वास्थ्य संगठन ने इसे चीन के लिए आपातकालीन स्थिति कहा है। मामूली सर्दी जुकाम के साथ शुरू होने वाले संक्रमण का सीधा असर मौत होती है। कोरोना वायरस ऐसे वक्त में फैला है जब चीन अपना नया साल मनाने की तैयारी कर रहा है। ऐसे में कोरोना चीन के लिए आर्थिक संकट भी लेकर आएगा। मनोरंजन और उपभोक्ताओं के खर्च पर असर होगा। निश्चित ही कई लोग सार्वजनिक कार्यक्रमों में जाने से बचेंगे। कोरोना वायरस का प्रसार जिस वुहान शहर से शुरू हुआ है वह चीन का एक अहम ट्रांसपोर्ट हब है। ऐसे में आयात निर्यात और यात्रा पर लगे प्रतिबंध चीन के लिए एक बड़ी समस्या होगी। दूसरे नंबर पर है स्वाइन फ्लू एच वन एन वन, एक खतरनाक वायरस की वजह से होने वाला संक्रमण है। इस वायरस ने 2009 में पूरी दुनिया में हाहाकार मचा दिया था। इस दौरान स्वाइन फ्लू की वजह से दुनिया भर में 2 लाख से ज्यादा लोगों की मौत हो गई थी। नंबर 3 पर है इबोला। इबोला एक खतरनाक वायरस है जो कि 2014 से 2016 तक पश्चिम अफ्रीका में काफी जानलेवा साबित हुआ था। इस वायरस से करीब 11,000 लोगों की जिंदगी खत्म हो गई थी। यह वायरस सबसे पहले 1976 में देखा गया था। नंबर 4 पर है severe acute respiratory syndrome SARS. अभी चीन में फैल रहे कोरोना वायरस की तरह ही सार्स भी कोरोना वायरस का एक प्रकार है, जिसका प्रकोप 2003 में पूरी दुनिया ने देखा था। सार्स एक खतरनाक वायरस है जिसने 26 देशों के लोगों को अपना शिकार बनाया था और करीब 774 लोगों की मौत का कारण बना था। नंबर 5 पर है मिडिल ईस्ट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम यानी मर्स। मर्स भी सार्स की तरह ही कोरोना वायरस का एक प्रकार है जो कि सबसे पहले 2012 में सऊदी अरब में पाया गया था। यह वायरस सबसे पहले चमगादड़ों में हुआ था जो किसी तरह ऊंटों में फैल गया। इन्हीं संक्रमित ऊंटों के प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष संपर्क में आने के बाद यह वायरस इंसानों में आया। नंबर 6 पर है स्पेनिश फ्लू। दुनिया का सबसे खतरनाक वायरस स्पेनिश फ्लू ने दुनिया की करीब एक तिहाई आबादी को अपना शिकार बनाया था। यह वायरस सबसे पहले यूरोप, यूनाइटेड स्टेट और एशिया के कुछ हिस्सों में देखा गया था, जिसने करीब दो करोड़ से पाँच करोड़ लोगों की जिंदगी खत्म कर दी थी। नंबर सात पर है कॉन्गो फीवर। कॉन्गो फीवर एक तरह का खतरनाक बुखार है जो संक्रमित जूं के काटने या संक्रमित जानवर के खून के संपर्क में आने से फैलता है। डॉक्टर्स बताते हैं कि अब तक इसका कोई सटीक इलाज सामने नहीं आया है। नंबर आठ पर है जीका वायरस। जीका वायरस एक वायरल संक्रमण है जो मुख्य रूप से मच्छर के काटने से होता है। मच्छर संक्रमित व्यक्ति को काटकर वायरस को दूसरे व्यक्ति तक पहुंचा देता है। भारत में हर साल पाँच हजार मामले जीका वायरस के आते हैं। गर्भवती महिला को जीका होने का खतरा सबसे ज्यादा होता है। नंबर नौ पर है H I V AIDS. H I V AIDS का पहला मामला 1976 में डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो में देखने को मिला था, लेकिन इस महामारी ने वैश्विक स्तर पर विकराल रूप 2005 से 2012 के बीच धारण किया। इस वायरस का प्रकोप सबसे ज्यादा सब सहारन अफ्रीका के क्षेत्र में देखने को मिलता है। एचआईवी की वजह से अब तक दुनिया भर में अनुमानित तीन करोड़ बीस लाख लोगों की जान जा चुकी है। नंबर दस पर है डेंगू बुखार। मच्छरों के काटने से फैलने वाला डेंगू बुखार हर साल पाँच से दस करोड़ लोगों को बीमार कर देता है। भारत और थाईलैंड जैसे देशों में डेंगू का खतरा काफी बड़ा है। डेंगू से रक्त वाहिकाएं क्षतिग्रस्त हो जाती हैं या रिसने लगती हैं। रक्त प्रवाह से प्लेटलेट्स गिर जाते हैं, जिससे व्यक्ति की मौत हो जाती है। तो ये थे दुनिया के दस खतरनाक वायरस जिनके बारे में आपने जाना। ऐसी ही जानकारियों के लिए जुड़े रहिए लीड इंडिया के साथ। अगले वीडियो तक के लिए विदा, नमस्कार।